आज हम सुनेंगे रामभर्त शबरी की कहानी शबरी एक आदिवासी भील पुत्री थी देखने में बहुत ही साधारण पर हिर्दय से बहुत कोमल बेजुबान पशू पक्षियों के प्रती उसके हिर्दय में परम करुणा और प्रेम के भाव कूट-कूट कर भरे हुए थे जब वह विवहा के योग्य हुई तो उसके पिता ने उसका बिवान निश्चित कर दिया आदिवासियों के एक प्रता थी कि किसी भी शुप कारे से पहले भी पशू की बली देते थे इस प्रता के लिए उनके पिता विवहा से एक दिन पहले सौ भेड बक्रियां ले आए शबले ने पिताजी से पूछा पिताजी इतनी सारी भेडबक्रियां क्यों लाए हो तो पिता ने कहा पुत्री कल सुभे से तुम्हारे विभाकार्य और विधियों को प्रारंब करने से पहले इन सभी भेडबकरियों की बली कुल देवी को प्रसंद्न करने के लिए दे जाएगी ताकि विवहां में किसी प्रकार का कोई वेखन ना आए और सभी कार्य सरलता पूर्वक पूर्ण हो जाए ऐसा कहकर पिता वहां से चले गए प्रेथा के बारे में सुनकर शबरी का मन द्रवित हो उठा वह बहुत दुखी हुई उस रात शबरी को नेंद भी नहीं आई और वह पूरी रात उन भेडबकरियों के पास ही बैठी रही उसके मन में एक ही बात रहे रहे कर उठ रही थी कि कैसे वो इन बे जुबान पश्वों को बचा पाए तब ही अचानक शबरी के मन में एक खयाल आता है कि यदि वह सुबह होने से पहले भाग कर जंगल की ओर चली जाए तो इन जानवरों की चान पच सकती है शबरी ये बात भी भली बाते जानती थी कि यदि वह इस घर से एक बार चली जाएगी तो उसके बाद वह घर वापिस कभी नहीं आपाएगी परन्तो उसका चित किसी भी परकार उन बे जुबानों को अपने वज़े से बली चड़ते हुए देखने के लिए तयार नहीं था सो उसने खुद से पहले उन जानवरों के विशे में सोचा और उसी पल शबरी घर से निकल कर एक घने जंगल की योर चल दी अकेले शबरी इस प्रकार घने जंगलों में बटक रही थी तब शबरी ने शिक्षा प्राप्त करने की सोच कर कई रिशी मुनियों के आश्रम में दस्तक दी परंदु एक छोटी जाती की हुने के कारण सभी ने उसे दुदकार कर निकाल दिया कोई भी रिशी मुनी उसे शिक्षा और ज्यान देने के लिए राजी नहीं हुआ मतंग रिशी ने पूर्ण प्रसन्नता के साथ शबरी को अपने गुरुकुल में स्थान दे दिया। इसके लिए मतंग रिशी को अन्य कई रिशी मुनियों के कोप का और भिविन प्रकार की तरहे तरहे की बाते सुनने का तिरसकार भी सहना पड़ा। उदर शबरी ने बहुत ही जल्द आश्रम और गुरुकुल के नियम, कर्म और आच्रणों को बहुत ही आसाने से अपना लिया। और दिन रात अपने गुरु की सेवा में लग गई। शबरी शिक्षा प्राप्ती के साथ साथ आश्रम की सफाई, गौशाला की देखरेख, गवू का धिहान रखना और अन्य गुरुकुल वासियों के लिए भोजन बनाने जैसे कार्रे भी पूर्ण हर्ष और भाव के साथ करती थी। इसी प्रकार कई वर्ष पीत गए। मतंग रिशी भी शबरी के आच्षर, वहवार और गुरु भक्ती से बहुत प्रसन्न थे। मतंग रिशी अब बुड़े हो चुके थे। उनका शरीर भी दुर्बल हो चुका था। तभी एक दिन उन्होंने शबरी को अपने पास बुलाया और कहा। पुत्री मेरा शरीर अब दुर्बल हो गया है। अब मैं अपना शरीर छोड़ कर परम पिता में लीन होने की इच्छा से समाधी लेना चाहता हूँ। परन्तु उससे पहले मैं तुम्हें एक आशिरवार देना चाहता हूँ। बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तब शबरी आँखों में आशु भर कर कहने लगे। हे गुरुवर आप ही मेरे पिता हैं। आप मुझे अपने साथ ही ले चलें। तब रिशी मतंग बोले। नहीं पुत्री मेरे बाद तुम्हें इस आश्रम का ध्यान रखना होगा। तुम्हारी इश्वर भक्ती और कर्तव्य परायनता करुणा भाव का तुम्हें उचितलाब मिलेगा। और उसी के फलस्वरूप एक दिन तुम्हें उस परंपिता का दर्शन होगा। स्वें राम जी तुमसे मिलने आएंगे और तुम्हारा उद्दार करेंगे और तुम्हें मोक्ष की प्राप्ती होगी। इतना कहकर मतंग रिशी अपनी देहे को समाधिकत कर लेते हैं। उसी दिन से शब्री ने श्री राम के इंतजार की लोग अपने हिर्दे में जला ली। वें नित्यप्रती सुभे होते ही आश्रम की सफाई करके सुन्दर सुन्दर फूलों से आश्रम को सजाती। मीठे मीठे फल बाग से इखटा करती और श्री राम का इंतजार करती। उसे रामची के आने की कोई निश्चित्तिती पता नहीं थी। परन्तु अपने गुरुवर की बात पर पून विश्वाश था कि एक ना एक दिन उसके राम जरूर आएंगे। एक दिन शबरी आश्रम के पास एक बड़े तलाब से पानी लेने के लिए गई। वही पास ही में एक रिशी तपस्या कर रहे थे। जब उन्होंने शबरी को जल लेते हुए देखा तो उसे अच्छूत कहकर उस पर एक पत्थर फेंक कर मारा। जिससे शबरी का हाथ जखमे हो गया और रक्त की एक बूंद उस नदी के जल में जा गिरी। जिससे उस तलाब का सारा जल लाल रंग का रक्त सा हो गया। शबरी वहां से रोती हुई राम को याद करती हुई अपने आश्रम में वापिस आ गई। उस रिशी में उस तलाब के जल को ठीक करने के लिए बहुत से प्रियास किये। कई पवित्र नदियों जैसे गंगा और यहुना आदी का जल भी उस तलाब में मिलाया। परन्तु फिर भी तलाब के पानी का रंग लाल ही रहा। कुछ वर्षों बाद जब श्री राम सीता माता की खोच करते हुए उस तलाब के पास आए तो वहां के लोगों ने राम जी को बुलाया और उनसे आग्रह किया कि हे प्रभू हम आपके चर्णों के प्रभाव को जानते हैं। आपकरपा करके अपने चर्णों से इस तलाब के रक्त को छूदें ताकि वह फिर से जल बन जाए और हमारी पीने के पानी की समस्या का समाधान हो जाए। उनके आग्रह पर राम जी ने उस तलाब में अपने चर्णों को रखा परन्तु उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। जल पहले जैसा सुर्ख ही रहा। तब श्री राम रिशी से कहते हैं हे रिशीवर आप मुझे इस तलाब की संपून कथा सुनाएं कि कैसे इसका जल रक्त में परिवर्तित हो गया। तब रिशी उन्हें शबरी और तलाब की पून कथा बताते हुए कहते हैं कि हे प्रभू यह जल उसे शूद्र शबरी के कारण एपवित्र हो गया है। तब भगवान बहुत दुखी हो कर कहते हैं कि हे रिशीवर यह रक्त उस शबरी का नहीं बलकि मेरे हिर्दय का है जिसे तुमने अपने वचनों से दुखाया है और घायल किया है। और भगवान राम बेशी से आग्रह करते हैं कि किरपा करके आप मादा शबरी को यहां बुलाएं। मुझे उनसे मिलना है तब ही शबरी को वहाँ पर बुलाया गया। बुलाने के लिए लोगों ने बताया कि रामजी आये हैं। तो राम नाम सुनते ही शबरी मेरे प्रभु आ गए, मेरे राम आ गए ऐसा कहते हुए महाँ दोड़ी चली आती है शबरी के दोड़ कर आने से उसके पैरों की धूल उड़कर तलाब में चली जाती है और तलाब का रख फिर से जल में परिवर्दित हो जाता है और राम जी रिशी से कहते हैं, देखिये गुरुवर्द, आपके कहने के अनुसार मैंने सब किया, परंतु उसका कोई लाब नहीं हुआ और यह रक्त शबरी माता के पैरों की धूल लगते ही फिर से जल बन गया है शबरी जैसे ही भगवान राम को देखती है, उनके चर्णों पर गिर जाती है, और अपने साथ अपने आश्रम में आने का आग्रह करती है शबरी ने उस दिन भी अपना आश्रम फूलों से सजा रखा था, और बाग से चक चक कर सबसे मीठे और रज़तार बेर अपने प्रभुराम के लिए लाई थी शबरी पूरे उत्साहा और आनंद से प्रभुराम का स्वागत करती है, और उन्हें मीठे मीठे बेर खिलाती है प्रभुराम भी बड़े प्रेम से उन्हें खाते हैं, और लक्षमन जी से भी बेर खाने को कहते हैं तब लक्षमन जी कहते हैं भाया ये बेर छूटे हैं आप भी निना खाएं तब श्री राम कहते हैं लक्षमन ये बेर छूटे नहीं बलकि सबसे मीठे हैं क्योंकि ये प्रेम और भाव से भरे हुए हैं और भगवान राम और भियदिक प्रेम से उन बेरों का आनंद लेते है मतंग रिशी का कथन सत्ते होता है और देवी शबरी को मूख्ष की प्राप्ती होती है और राम शबरी के राम बन जाते हैं इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इने पहुचा कर तर्म लाप प्राप्त कर सकें